ये साबूदाने की खीर बहुत झटपट से बन जाती है एंड इसके लिए बहुत कम इंग्रेडिएंट्स आपको चाहिए और इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो सबसे पहले आपको साबूदाने को धोकर भिगोकर रख देना है पाँच से छः घंटे के लिए, या आप रात भर भी भिगा कर रख सकते हो और ये कुछ ऐसा सॉफ्ट हो जाएगा। फिर एक कढ़ाई में आपको लेनी है घी एंड उसमें आपको रोस्ट कर लेना है ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाल दिया है ताकि इसमें अच्छी सी फ्रेगरेंस आ जाए। फिर मैं इसको साइड पर निकाल लूँगी और सेम ही कढ़ाई में अब मैं एक कप साबूदाने को भी रोस्ट कर लूँगी। ज़्यादा देर तक नहीं, दो से तीन मिनट तक हमें रोस्ट करना है जब तक ये ट्रांसलूसेंट ना हो जाए। फिर उसके बाद मैं आधा लीटर दूध यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। फिर उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ इलायची का पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक बॉईल आने देंगे। फिर उसके बाद मैं आधा कप चीनी इसमें ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ Kesar ताकि इसमें ब्यूटीफुल सा कलर आ जाए। फिर फ्राई किए हुए जो हमने ड्राई फ्रूट्स रखे थे वो भी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास Kesar नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हो, बट डालोगे तो इसमें कलर बहुत अच्छा आएगा और हमारा साबूदाने का खीर रेडी है। और इस खीर को आप पकाते वक्त ज़्यादा गाढ़ा मत करना क्योंकि ठंडा होने के बाद ये अपने आप गाढ़ा हो जाता है। अगर आप पकाते वक्त ही गाढ़ा कर दोगे ना तो ये हलवे के जैसा हो जाएगा और वो टेस्ट आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो अगर आपका व्रत है या व्रत नहीं भी है तो ये रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को Subscribe कर देना।